हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Rising Champs के यूट्यूब चैनल पे।
सो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग hcf lcm का टाइप नंबर फोर, जो कि hcf lcm के ऊपर ही बेस्ड होने वाला है। लास्ट का जो टाइप नंबर थ्री है, type number three and type number four जो है, ये दोनों भी आपका LCM बेस्ड होने वाला है। मेरे ख्याल से लास्ट टाइप में मैंने ये चीज़ बताया था कि HCF और LCM में, HCF और LCM में Word प्रॉब्लम्स में कैसे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। अगर डिवाइडेड लिखा है तो आपका LCM हो जाएगा, डिवाइड डिवीजन लिखा है आ, या डिवाइड्स लिखा है, D I V I D E S लिखा है, डिवाइड्स लिखा है तो HCF हो जाएगा। सो, मेरे ख्याल से अगर आप ये नहीं जानते हो तो लास्ट वीडियो को जरूर चेक करना। सो, आज हम लोग बढ़ते हैं LCM के, LCM के टाइप नंबर फोर के फर्स्ट क्वेश्चन में, फर्स्ट क्वेश्चन में जहां पर आपको क्या दिया है कि what is the least number, what is the least number which when divided by four five six seven eight. अगर मैं ये पांचों नंबर से उस नंबर को डिवाइड कर दूं तो मुझे रिमाइंडर जो है three four five six seven respectively मिलना चाहिए। Three four five six seven remainder respectively मिलना चाहिए। अब टाइप नंबर थ्री और टाइप नंबर फोर में फ़र्क ही यही है कि लास्ट क्वेश्चन में, लास्ट टाइप में आपको रिमाइंडर जो है कॉमन था, बट इस टाइप में आपको रिमाइंडर जो है वो कॉमन मेंशन ही नहीं किया गया। सो, अब आप क्या करोगे, अब आप क्या कर सकते हो, क्योंकि हम लोग कैसा कर रहे थे कि स्टेप नंबर वन जो था वो मेरा LCM निकालना था, जो कि फिलहाल इस क्वेश्चन में भी टाइप नंबर फोर में भी आपको LCM ही निकालना होगा। फोर फाइव सिक्स सेवन एट का अगर मैं LCM निकालूं तो फोर और एट का LCM तो एटी हो जाता है, क्योंकि फोर के टेबल में एट आता है। ये दोनों का LCM थर्टी हो जाएगा, ये दोनों का LCM फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, क्योंकि कुछ भी कॉमन नहीं था तो मैंने डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर दिया। ये दोनों में कॉमन क्या हो जाएगा, आई थिंक ये फिफ्टीन आ जाएगा, ये ट्वेंटी एट आ जाएगा, और अब मेरे ख्याल से कुछ मुझे कॉमन जो है नहीं दिख रहा है। सो अब अगर आप इनको मल्टीप्लाई करो, अब अगर आप इनको मल्टीप्लाई करो तो ट्वेंटी एट इंटू थर्टी ये कितना होता है, ट्वेंटी एट थ्री ज़ा होता कितना है, ट्वेंटी एट थ्री ज़ा मेरे ख्याल से एटी फोर होता है, तो एट फोर्टी जो आएगा, एट फोर्टी जो आएगा वो आ जाएगा इसका LCM, एट फोर्टी जो आ जाएगा इसका LCM आ जाएगा। बट अभी मैं एट फोर्टी में डायरेक्टली कौन सा रिमाइंडर प्लस करूँ कि आप आंसर बता सकते हो, तो प्रॉब्लम यहाँ पे आती है क्योंकि इसमें कोई भी कॉमन रिमाइंडर जो है आपका है ही नहीं। ठीक है, तो वही बात जो मैंने कही कि कॉमन रिमाइंडर नहीं है तो आपका सिंपल काम रहेगा कि कॉमन रिमाइंडर आपको निकालना पड़ेगा। कॉमन रिमाइंडर जो है वो आपको इस वाले टाइप में निकालना पड़ेगा। कॉमन रिमाइंडर कैसे निकालोगे, सिंपल है कि नंबरों को उनके दिए गए रिमाइंडर से माइनस कर दो। नंबरों को, जैसे फोर का रिमाइंडर क्या है, थ्री है, फाइव का रिमाइंडर क्या है, फोर है, सिक्स का, सेवन का, एट का, जो भी फाइव सिक्स सेवन आपको रिमाइंडर दिया है, अगर मैं इन सभी को माइनस कर दूं तो मुझे कॉमन रिमाइंडर जो है वन मिलेगा। एक बात ध्यान रखना कि क्वेश्चन में कंफ्यूजन मत होना कि सर मान लो कॉमन रिमाइंडर नहीं मिला तो, तो ऐसा एक्चुअली इस केस में नहीं होगा, आपको कॉमन रिमाइंडर ही मिलेगा। जो भी आपको क्वेश्चन में नंबर्स दिए गए हैं, यहाँ पर जो भी नंबर्स आपको दिख रहे हैं, उनके जो भी यहाँ पर कॉमन रिमाइंडर है, उनकी यहाँ पर जो भी रिमाइंडर है, अगर आप उनको आपस में माइनस करते हो तो यहाँ पर आपको कॉमन रिमाइंडर मिल जाएगा। और लास्ट में, लास्ट में स्टेप नंबर थ्री में एकदम सिंपल है कि 840 को इन कॉमन रिमाइंडर से आपको प्लस नहीं करना है, माइनस करना है। बस ये एक चीज़ जो बच्चे अक्सर एग्जाम में थोड़ा सा मिस्टेक कर देते हैं ये क्वेश्चन में निकालते टाइम पे, क्योंकि अक्सर हम लोग जितने भी टाइप हुए उसमें प्लस किया है, बट टाइप नंबर फोर में जब आप कॉमन रिमाइंडर निकालते हो तो आपको प्लस नहीं करना है, आपको यहाँ पे माइनस करना है। तो इसको अच्छे से आप पहले तो नोट डाउन कर लेना कि यहाँ पर जो भी आपका LCM आया था, LCM आया था इन नंबरों का, उसको आपको कॉमन रिमाइंडर से माइनस कर देना है, ना कि आपको प्लस करना है। तो फिलहाल जो आ जाएगा वो मेरा question number type number four, question number one का जो ऑप्शन आ जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा 839। अगर किसी को क्रॉस चेक करना है तो 839 को इन दिए गए नंबरों से किसी भी नंबर से अगर आप डिवाइड कर दो तो इनके जो दिए गए रिमाइंडर है आपको वही मिलेंगे, ठीक है। सो, अगर आपको थोड़ा सा और कंफ्यूजन है तो मेरे ख्याल से और क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, आपके सारे कंफ्यूजन जो है यहाँ पे दूर हो जाएंगे, ठीक है ना। इसीलिए हम लोग जो है एक नहीं हर एक टाइप के कम से कम पांच क्वेश्चन जो है सॉल्व करते हैं। तो फिर से इसमें क्या दिया है कि लीस्ट नंबर आपको पूछा गया, which one divided by these numbers leave the remainder seven, ten, thirteen, sixteen respectively. मतलब जिस सीक्वेंस में नंबर है उसी सीक्वेंस में इनके दिए गए रिमाइंडर है। तो सबसे पहले तो बात ये कि सर सबसे पहले फटाफट इन जो दिए गए नंबर्स हैं उन नंबरों का मैं LCM निकाल लेता हूँ। अब LCM आप किसका निकालोगे, जैसे कि इन दोनों का तो LCM आ जाएगा 60, सिंपल है, कुछ नंबरों के LCM जो है वो आपको फटाफट देखने के लिए मिल जाते हैं। और इसका जो आ जाएगा मेरे ख्याल से 126 आएगा, क्योंकि इसका जो रेशियो है वो सिक्स इस टू सेवन है, क्योंकि दोनों भी थ्री के टेबल में आते हैं। और वन ट्वेंटी, ट्वेंटी वन को अगर मैंने सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो 126 आता है। ये दोनों का जो आ, मेरे ख्याल से सिक्स के टेबल में अगर जाता है तो सिक्स टेन ज़ा और सिक्स ट्वेंटी वन ज़ा। अब मेरे ख्याल से कुछ भी कॉमन अगर नहीं बच रहा है तो वन टू सिक्स ज़ीरो जो आएगा इसका आ जाएगा LCM आ जाएगा, वन टू सिक्स ज़ीरो आ जाएगा इसका LCM, ठीक है। अगर मैं ऑप्शन देखूँ तो अभी भी आंसर दे सकता हूँ, बट स्टिल वही बात है कि करके मैंने जो सीक्वेंस अपना निकाला है वो सीक्वेंस में लोग जाते हैं कि स्टेप नंबर टू जो है हर एक नंबर को, हर एक नंबर को उसके दिए गए रिमाइंडर से माइनस करके आपको यहाँ पर कॉमन रिमाइंडर जो है निकाल लेना है। और अगर मैं इसको लिखूँ ना सिर्फ या मैं यहाँ पे देख रहा हूँ तो मुझे कॉमन रिमाइंडर जो है वो मुझे फाइव दिख रहा है, ठीक है ना, क्योंकि ट्वेल्व उसका रिमाइंडर सेवन, फाइव का डिफरेंस है, फिफ्टीन उसका रिमाइंडर टेन, फाइव का डिफरेंस है, ट्वेंटी वन उसका रिमाइंडर 16, 5 का डिफरेंस है, तो कॉमन रिमाइंडर जो है मुझे 5 मिल रहा है। और स्टेप नंबर 3 बड़ा सिंपल है कि सर जो भी मुझे यहाँ पे LCM मिला है उसको आप कॉमन रिमाइंडर से माइनस कर दोगे, प्लस नहीं करना है, आपको क्या करना है, माइनस करना है। अगर मैंने ऑप्शन देखा होता तो ऑप्शन से तो मुझे वैसे भी समझ में आ रहा था कि करके आंसर क्या होगा, बट कभी कभी नन ऑफ दीज जो ऑप्शन है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। तो फिलहाल जो मेरा आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी 1255। सो इसी के कुछ और अच्छे क्वेश्चन जो है, बढ़िया बढ़िया जो क्वेश्चन है अब मेरे ख्याल से इसको लेते हैं। और ये जो है अब एग्जाम के अपडेटेड क्वेश्चंस है, थोड़ा सा आप ज़रा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ोगे तो समझ में आएगा कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि व्हाट इज द ग्रेटेस्ट। देखो टाइप नंबर 3 में भी ऐसा क्वेश्चन आया था ना कि आपको नॉर्मल नंबर एक्सेप्टेबल नहीं है, आपको ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नंबर चाहिए, 4 डिजिट नंबर चाहिए, वो भी ग्रेटेस्ट वाला चाहिए, स्मॉलेस्ट नहीं चाहिए। ये नंबरों को आपको क्या करना है, उस नंबर से डिवाइड करना है। तो सबसे पहले वही बात कि सर फटाफट जो है हम लोग इन चारों का LCM निकाल लेते हैं, इन चारों का क्या निकाल लेते हैं, LCM निकाल लेते हैं। सो 10, 15, 21, 28, मेरे ख्याल से ए इसका LCM आएगा 30। आ, ये 7 की थ्री ज़ा आता है, 7 फोर ज़ा आता है, तो फोर ज़ा यानी कि 84। आ, ये दोनों में मेरे ख्याल से 3 जो है कॉमन आ जाएगा, 3 जो है 3 नहीं 6, आई थिंक 6 फाइव ज़ा एंड 6 फोर्टीन ज़ा मेरे ख्याल से, हाँ 6 फोर्टीन ज़ा। सो एटी फाइव फोर, एटी फाइव फाइव ज़ा कितना होता है, एटी फाइव फाइव ज़ा होता है 420। सो 420 मुझे वो नंबर मिल गया जिसमें आप जो है कॉमन रिमाइंडर को प्लस माइनस अभी नहीं कर सकते, क्योंकि क्वेश्चन में आपको ग्रेटेस्ट 4 डिजिट पूछा गया है। ग्रेटेस्ट क्या पूछा गया है, 4 डिजिट। तो स्टेप नंबर टू, स्टेप नंबर 2 अब आपको क्या करना है, ये 420 को ग्रेटेस्ट 4 डिजिट के फॉर्म में बनाना है, ग्रेटेस्ट 4 डिजिट। तो सबसे पहली चीज ये 4 डिजिट में कन्वर्ट करने के लिए इसको मल्टीप्लाई कर दो बाय 10, तो ये बन गया 4 डिजिट। ग्रेटेस्ट 4 डिजिट का मतलब अगर मैंने इसको डबल कर दिया तो स्टिल अभी भी ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नहीं बना। अब धीरे धीरे मैं 420 के टेबल में आने वाले नंबरों को 8400 में प्लस करते जाऊंगा, सो दैट ये ग्रेटेस्ट 4 डिजिट जो है बने, ग्रेटेस्ट 4 डिजिट जो है वो बनता रहे। सो यहाँ पर क्या आ जाएगी वैल्यू, ये 12 आ जाएगा, ये 9240। अब 9240 में मैं और प्लस कर सकता हूँ क्या, आई थिंक 420 और प्लस कर सकता हूँ मैं। सो ये आ जाएगा nine double six zero. Nine double six zero में 420 और प्लस कर सकता हूँ क्या, नहीं कर सकता, क्योंकि अब ये बन जाएगा 5 डिजिट। तो अब बेटर है कि मुझे वो नंबर जो है यहाँ पर मिल गया। अब मुझे निकालना है इसका कॉमन रिमाइंडर, और कॉमन रिमाइंडर जो है मेरे ख्याल से निकालना अभी सबको पता चल गया होगा कि कॉमन रिमाइंडर जो है हम लोग कैसे निकालते हैं। सो कॉमन रिमाइंडर कैसे निकालेंगे, कॉमन रिमाइंडर जो आ जाएगा वो आपका नंबर को उनके दिए गए रिमाइंडर से माइनस करके, जैसे 10 का रिमाइंडर है 4 तो माइनस हो जाएगा 6 आ जाएगा रिमाइंडर। 28 का क्या दिया है, 28 का 22 दिया है, तो कॉमन रिमाइंडर मुझे खुद ही दिख रहा है कि 6 जो है वो मेरा कॉमन रिमाइंडर है।
और लास्ट में आपको क्या करना है, last step but not the least, कि नंबर को इन शॉर्ट LCM के थ्रू जो मुझे ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नंबर मिला है उसको आप कॉमन रिमाइंडर से माइनस कर दोगे, ना कि आपको प्लस कर रहे हैं, ठीक है। क्या कर दोगे आप, माइनस कर दोगे। तो थोड़ा सा यहाँ पर ऑप्शंस को ध्यान से टिक करना, कभी-कभी जो है सेम नंबर्स देखते हो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। सो जो स्टेप नंबर 2 देखा वो हम लोगों ने टाइप नंबर 3 में भी देखा था, अपडेटेड क्वेश्चंस में भी ये देखा था। और यही जो एक क्वेश्चन होता है एग्जाम में जो कि आपका टाइम जो है थोड़ा सा टाइम जो है थोड़ा सा खाता है, तो इसको थोड़ा सा अच्छे से प्रैक्टिस करना। फिलहाल हम लोग इसके कुछ और क्वेश्चंस देखेंगे। फिलहाल जो है हम लोग इसी क्वेश्चन के जो बढ़िया क्वेश्चन है थोड़े और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो इस क्वेश्चन में जो भी नंबर्स दिए आपको उसका सबसे पहले तो LCM निकाल लेना है। और ये बात याद रखो, लीस्ट 5 डिजिट नंबर, आपको 5 डिजिट नंबर चाहिए, बट वो किस फॉर्म में चाहिए, लीस्ट फॉर्म में चाहिए। LCM किसका निकालना है, LCM निकालने वाली जो वैल्यू है वो मेरे ख्याल से मुझे बड़ी सिंपल दिख रही है। आ, ये आई थिंक आ जाएगा, इन दोनों का आ जाएगा 100, और 100 और 30 का कितना आ जाएगा, 300 जो आपको LCM मिल जाएगा। 300 जो है, देखो LCM निकालने में भी आपका कमांड जो है बहुत अच्छा होना चाहिए, ठीक है। LCM मुझे मिल गया। अब स्टेप नंबर 2 जो है, अब स्टेप नंबर 2 के थ्रू मैं जो 300 है इसको 5 डिजिट नंबर में कन्वर्ट करने की कोशिश करूंगा, बट लीस्ट बोला गया है इसलिए मैं फिलहाल इसको 4 डिजिट में ही रखता हूँ और धीरे धीरे 4 डिजिट को बढ़ाते बढ़ाते एक फर्स्ट जो 5 डिजिट मेरा आएगा उसमें मैं इसको कन्वर्ट कर दूंगा। तो 9000 तक मैं जा सकता हूँ और 9000 में मैं 300 के ऐसे कौन से नंबर प्लस कर दूँ कि, कि करके ग्रेटेस्ट 4 डिजिट बन जाए। चलो ग्रेटेस्ट 4 डिजिट बन गया। अगर मैंने इसमें और 300 प्लस कर दिया तो आई थिंक अब ये जो बन जाएगा वैल्यू वो greatest sorry least 5 digit value बन जाएगा। One two one zero two double zero least 5 digit जो है वो नंबर है इस LCM 300 का, ठीक है। थर्ड स्टेप क्या, थर्ड स्टेप क्या, मेरे ख्याल से ये थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, ठीक है ना। मैंने ये वही नंबर्स लिए जो कि 300 के टेबल में आते हैं, 300 के टेबल में आते हैं, 300 के टेबल में 3000 आता है, फिर 3000 आता है तो उसका ट्रिपल वैल्यू तो आएगा, फिर धीरे धीरे प्लस करते गया। सो मेरे ख्याल से मुझे जो वैल्यूज़ है इनके जो दिए गए वैल्यू है वो मिलते गए। कॉमन रिमाइंडर जो है, कॉमन रिमाइंडर मेरे ख्याल से आपको क्वेश्चन में दिख रहा होगा कि वैल्यू और उनके दिए गए रिमाइंडर, वैल्यू और उनके दिए गए रिमाइंडर में जो कॉमन रिमाइंडर है वो है 5, जो कॉमन डिफरेंस आएगा वो आपका 5 नजर आ रहा होगा। और लास्ट स्टेप कि जो भी मुझे यहाँ पर LCM मिला है जो कि टेबल है 300 के टेबल में आता है, उसको कॉमन रिमाइंडर से सिंपल आपको क्या कर देना है, प्लस कर देना है। सिंपल आपको क्या कर देना है, प्लस कर देना है, ठीक है। तो मेरा वैल्यू जो आएगा वो 10195 आएगा, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको और बताऊंगा, बट एक लास्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद, तो इसको स्किप मत करना आप लोग, ठीक है।
ठीक है, तो लास्ट क्वेश्चन इसका कि what is the greatest five digit number. यहाँ पे ग्रेटेस्ट नहीं लिखना है, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे लीस्ट फाइव डिजिट नंबर लिखना है। थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक यहाँ पे। तो सबसे पहले जो चीज़ ये करके आपको इस क्वेश्चन में क्या निकाल लेना है, LCM निकाल लेना है, ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स का। इन तीनों का जो LCM आ जाएगा वो मेरे ख्याल से आ जाएगा सेवेंटी टू। सेवेंटी टू जो है वो इसका आ जाएगा LCM। अब मुझे क्या करना है, सेवेंटी टू के टेबल में वो नंबर ढूंढना है जो लीस्ट, जो लीस्ट फाइव डिजिट आपका होना चाहिए, लीस्ट फाइव डिजिट होना चाहिए। तो लीस्ट फाइव डिजिट के लिए सबसे पहले मैं इसको मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देता हूँ। सेवन टू डबल जीरो जो है वो मेरा फोर डिजिट के फॉर्म में आ जाएगा। और अब इसको धीरे धीरे जो है कंटिन्यू करते रहता हूँ मैं, धीरे धीरे जो है three six double zero of course इसका हाफ है तो वो तो सेवेंटी टू के टेबल में आएगा ही आएगा। और ये मेरे ख्याल से वैल्यू जो है one zero eight double zero थोड़ा सा बड़ा वैल्यू हो गया है ना, राइट है ना, one zero eight double zero थोड़ा सा बड़ा वैल्यू हो गया। अब मुझे क्या करना है, इसको थोड़ा सा पीछे लेकर आना है। क्या करना है, मुझे पीछे लेकर आना है क्योंकि मुझे लीस्ट नंबर चाहिए ना। तो कभी-कभी आप जो है आगे भी जा सकते हो और आपको धीरे-धीरे जो है वो पीछे लेकर आना होता है। सो मेरे ख्याल से मैं one double zero eight zero अगर मैं इसमें और सेवेंटी टू को अगर मैं माइनस कर दूं और सेवेंटी टू को माइनस कर दूं तो one zero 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 eight मेरे ख्याल से जो है मेरा वैल्यू मिल जाएगा, मुझे इसका लीस्ट फाइव डिजिट जो है मुझे इसका वैल्यू जो है मिल जाएगा। ठीक है ना। देखो थोड़ा सा कभी-कभी आपको प्लस भी करना पड़ता है, कभी-कभी आपको माइनस भी करना पड़ता है, डिपेंड कर रहा है कि आप जंप किधर कर रहे हो, आप जंप कितना आगे या कितना पीछे कर रहे हो। थर्ड स्टेप के हिसाब से मुझे अगर कॉमन रिमाइंडर ढूंढना है तो कॉमन रिमाइंडर तो क्वेश्चन देखकर ही मुझे समझ में आ जाएगा कि ट्वेल्व है आपका, एटीन है, ट्वेंटी फोर है, थर्टी है, थर्टी सिक्स है, ये फोर्टी टू है। मेरे ख्याल से थोड़ा सा एरर हो जाएगा, एरर हो जाएगा क्योंकि रिमाइंडर जो है वो आपके वैल्यू से कभी बड़ा नहीं होना चाहिए। आ, तो मेरे ख्याल से एक छोटा सा मिस्टेक और, तो यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग करेक्ट कर लेंगे कि यहाँ पर सिक्स आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा एटीन और यहाँ पर आ जाएगा थर्टी, जिसकी वजह से मुझे कॉमन रिमाइंडर जो है वो मुझे सिक्स मिल जाएगा, कॉमन रिमाइंडर मुझे सिक्स मिल जाएगा। ठीक है, सो लास्ट में आपको क्या कर देना है, ये इस वैल्यू में आपको अगर सिक्स जो है माइनस कर दोगे आप तो वन ट्रिपल ज़ीरो और वन ट्रिपल ज़ीरो टू जो है वो आपको फाइनल आंसर मिलेगा। वन ट्रिपल ज़ीरो टू जो है वो आपको एज अ फाइनल आंसर जो है मिल जाएगा। कभी कभी इसकी वैल्यू बड़ी भी हो सकती है, तो इसीलिए थोड़ा सा टाइम लगता है। तो ये क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है, ज़रा चेक कर लेना कि एट, थर्टी और फोर्टी टू के जगह पे सिक्स, एटीन और थर्टी जो है वैल्यू जो है क्वेश्चन में मेंशन किया गया। ठीक है, अभी जो ज़रूरी चीज़ जो मैं आपको बताने वाला था कि मान लो कभी-कभी बच्चों लोगों का डाउट रहता है कि जैसे मान लो कि यहाँ पर रिमाइंडर थोड़ा सा बड़ा होता है, रिमाइंडर जैसे मान लो यहाँ पर हो जाता टेन, टेन जो है मेरा कॉमन रिमाइंडर एक आता। तो सर अगर मैंने, अगर मैं यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पर मैं इसको ज़रा क्लियर कर देता हूँ कि मान लो मेरा जो वैल्यू है वो वन ट्रिपल ज़ीरो एट था और कॉमन रिमाइंडर के नाम पे अगर मुझे टेन मिला होता, टेन मिला होता, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो टेन मुझे इसमें माइनस करना पड़ता, ठीक है ना, टेन मुझे जो है इसमें माइनस करना पड़ता। तो अगर मैं इसमें टेन माइनस कर देता, टेन माइनस अगर कर देता तो मुझे वैल्यू जो है कुछ ऐसी दिखती, ठीक है, ट्रिपल नाइन एट जो है मुझे वैल्यू दिखती। और क्वेश्चन में जो है, ये क्वेश्चन में ग्रेटेस्ट नहीं है, लीस्ट है। क्वेश्चन में तो मुझे लीस्ट फाइव डिजिट पूछा था, तो फाइव डिजिट अगर पूछा है तो ये तो फोर डिजिट बन गया। तो अगर आपका रिमाइंडर माइनस करने के बाद या कभी-कभी प्लस करने के बाद जो फॉर्म आपको पूछा गया है अगर वो फॉर्म चेंज हो जाता है तो आप ये जो नंबर है वो ले नहीं सकते, आप ये जो नंबर है वो नहीं ले सकते। तो इसमें मैंने अगर 72 प्लस कर दिया होता, 72 अगर मैंने यहाँ पे प्लस कर दिया होता तो आपको ये वैल्यू कुछ इस तरीके से नजर आता। और इसमें मैंने अगर 10 माइनस कर दिया होता तो ये आपका जो है लीस्ट फाइव डिजिट नंबर बन जाता, जो कि इन तीनों से डिवाइड करने के बाद मुझे रिमाइंडर जो है यहाँ पर जो भी यहाँ पर रिमाइंडर दिया गया होगा वो मुझे मिल जाएगा। फिलहाल ये क्वेश्चन में ये वैल्यू गलत है तो ये वैल्यू थोड़ा सा इग्नोर करेंगे, आप बाकी क्वेश्चन के लिए ये चीज़ चेक कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इंपॉर्टेंट चीज़ क्या बता रहा हूँ कि कभी-कभी रिमाइंडर को प्लस या कभी-कभी रिमाइंडर को माइनस करने के बाद आपको ये जो greatest five digit least five digit है उसका फॉर्मेशन जो है बदल जाता है। तो आपको इस छोटी सी बात का ध्यान रखना है कि करके अगर वो फॉर्मेशन बदल रहा है तो आप ये जो नंबर है ये थोड़ा सा या तो ज़्यादा लो या तो थोड़ा सा कम ले लो, ताकि आपका जो दिया गया फॉर्मेट है वो चेंज ना हो। तो यहाँ पर जो होता है हम लोग का टाइप नंबर फोर जो होता है, जो LCM बेस था वो होता है हम लोग का कंप्लीट।
तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.